बड़े से बड़े रेल इंजन था भी बाप यात्री ट्रेन को 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कीचने का तम भारी से भारी मालगाडी को भी 120 किलोमीटर की रफ्तार तक ले जाने में माहिर ताकत 12,000 होर्सपावर रेल इंजनों के इस बाप को भारत ने खुद मेकिन इंडिया के तहट मध्य फुरा की लोको मोटिव फैक्टरी में बनाया इसमें लगे नभ्य फीजदी पार देश में ही बने है रफ्तार के अलावा भी इसकी धेरो खुबिया है इसमें लगे डीप पॉप वाचिंग दिवाईज की भज़े से इसकी रफ्तार सर्दियों के कोहरे में भी कम नहीं होगी इसके आने से पहाड़ी इलाकों में दो इंजनों का इस्तिमाल नहीं करना पड़ेगा साथ ही माल गाड़ियों की रफ्तार दोबनी हो जाएगा इस इंजन से 120 किलो मीटर की रफ्तार में 9000 तन सामान होया जा सकेगा ये स्मार्ट इंजन दुरगटना की स्थिती में खुब खुद एमर्जेंसी ब्रेक लगा लेगा और इसकी पट्री से उतरने की संभावना भी ना के बराबर होगी बारा हजार होट पारवाले पहले इंजन को हरी जंडी दिखाने का सोभागय अभी अभी मुझे मिला है साथ्यों दुनिया में बहुत कम देश हैं जहां माल डुलाई के लिए इतने पावरफुल एंजन इस्तिमाल करते हैं इन एंजीनों से भारत की मालगाडियों की उसत रफ्तार दो गुनी से भी जादा बढ़ जाएगी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भरी जंडी दिखाए और भारत भी चीन, जर्मनी और स्वीडन जैसे उन देशों की कतार में खणा हो गया जिन के पास ये रेल इंजन का बाप है